नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए Science के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का वीडियो प्रैक्टिस सेट पेपर लेकर आया हूं। क्वेश्चंस एसएससी के हैं और रेलवे में जूनियर इंजीनियर और आपके ALP Ntpc ग्रुप डी में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो थोड़े से कठिन क्वेश्चन होंगे, हो सकता है आपसे नहीं बने तो घबराना नहीं है। सारे क्वेश्चंस याद कर लीजिएगा क्योंकि रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं ये वाले, इनको याद कर लीजिए कि इनके क्वेश्चंस आपसे गलत ना हो कभी भी। अभी अगर नहीं बन रहे हैं एग्जाम में बनने चाहिए, जिससे नंबर अपने कटे ना। वीडियो को अंत तक देखिएगा, सारे क्वेश्चंस वीडियो देखते ही देखते आपको याद हो जाएंगे और कमेंट करके मुझे बता जरूर दीजिएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो चलिए शुरू करते हैं। बेस्ट ऑफ लक आपके लिए। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर है, ग्लूकेगन हार्मोन डैश से निकलता है। ग्लूकेगन हार्मोन जो है किससे निकलता है? तो अल्फा कोशिकाओं से। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। हमारी बॉडी की अल्फा कोशिकाओं से ग्लूकेगन हार्मोन जो है वो निकलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी वस्तु पर घर्षण द्वारा, किसी वस्तु पर घर्षण द्वारा किया गया कार्य निम्न में से कैसा होता है? तो घर्षण होगा तो जाहिर सी बात है कार्य जो है ऋणात्मक होगा, तभी तो चीजें रुकती हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा किसी वस्तु पर घर्षण द्वारा किया गया कार्य कैसा होगा? तो घर्षण हमेशा ऋणात्मक ही होता है, किसी चीज की स्पीड को कम करता है, परफॉर्मेंस को कम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्न में से समतल प्रतिबिंब द्वारा, निम्न में से समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब कैसा बनता है? तो समतल दर्पण के द्वारा जो प्रतिबिंब बनता है आभासी प्रतिबिंब बनता है। राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा इनमें से कौन कॉपर सल्फेट विलयन का रंग है? तो कॉपर सल्फेट विलयन का रंग जो है वो नीले रंग का होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। निम्न में से कौन सा पाचन एंजाइम है? आपको बताना है इनमें से कौन सा वसा पचाने वाला एंजाइम है, वसा पाचन एंजाइम है। तो राइट आंसर हो जाएगा lipase, option number C lipase जो है वसा पचाने वाला एंजाइम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, पेपर वेट में वायु के बुलबुलों का चमकीला कौन सी घटना के कारण दिखाई देता है? तो पेपर वेट जो होता है कंचे की तरह बड़ा सा रहता है, कांच का एक गोला, वो उसके अंदर वायु के चमकीले बुलबुले जो दिखाई देते हैं वो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण दिखाई देते हैं। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर पूर्ण आंतरिक परावर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है निम्न में से कैल्कोसाइट किसका अयस्क है? तो कैल्कोसाइट जो है कॉपर का अयस्क है। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, कैल्कोसाइट कॉपर का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, सीरीज में जुड़े प्रतिरोध का क्या समान रहता है? जो सीरीज में जुड़े प्रतिरोध रहते हैं, हमारे घर में जनरली विद्युत पंखे वगैरह जो होते हैं, बल्ब वगैरह सीरीज क्रम में रहते हैं, तो सीरीज क्रम में जुड़े प्रतिरोधों में क्या समानता रहती है? तो धारा की समानता रहती है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सीरीज में जुड़े प्रतिरोध में धारा समान रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। निम्न में से मनुष्य के मुख में कितनी जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं? तो मनुष्य के मुख में जो है तीन जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्नलिखित में से अदिश राशि क्या हो जाएगी? तो अदिश राशि जो है विभव और उसके साथ में धारा, ये जो है अदिश राशि का उदाहरण है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ए और सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है आपके सामने, निम्न में से प्रसव के समय कौन सा एंजाइम निकलता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो प्रसव के समय जो है बॉडी से, महिला से रिलैक्सिन हार्मोन का स्राव होता है। राइट आंसर हो जाएगा। तो प्रसव के समय कौन सा एंजाइम निकलता है? तो रिलैक्सिन निकलता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न, निम्न में से क्लोरीन की संयोजकता कितनी होती है? तो क्लोरीन की संयोजकता जो है प्लस सेवन होती है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, H2O2 में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या कितनी है? तो H2O2 में ऑक्सीजन की ऑक्सीकरण संख्या minus one, option number C यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, माइनस वन है। सल्फर डाइऑक्साइड गैस डैश को विरंजित करने के लिए प्रयोग की जाती है। तो सल्फर डाइऑक्साइड गैस जो है ऊन को विरंजित करने के लिए प्रयोग की जाती है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। किसी गतिमान पिंड के दूरी समय ग्राफ के ढाल से क्या पता चलता है? तो किसी गतिमान पिंड के दूरी समय ग्राफ के ढाल से उसकी चाल का पता चलता है। राइट आंसर हो जाएगा option number A. Next question देखते हैं, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितने जूल के बराबर होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो एक electron volt option number B 1.6 point six into ten to the power minus nineteen के बराबर होता है। राइट आंसर है इस प्रश्न के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है आपके सामने। अगला प्रश्न, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मान क्या है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो चलिए देखते हैं। तो यहां पर सही उत्तर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन आपके सामने है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो टेस्ला इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक टेस्ला है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली मेरु तंत्रिकाएं कितनी जोड़ी होती हैं? तो मनुष्य के शरीर में पाई जाने वाली मेरु तंत्रिकाएं 31 जोड़ी होती हैं। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। नेत्र का दूर बिंदु, नेत्र का दूर बिंदु कितना होता है? तो नेत्र का दूर बिंदु जो है अनंत होता है। ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। निम्नलिखित में से मस्टर्ड गैस किसके प्रयोग से बनाई जाती है? तो मस्टर्ड गैस जो है एथिलीन के प्रयोग से बनाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया। अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन है, लेंस का नियम किसके संरक्षण पर आधारित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो लेंस का नियम जो है ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। विस्थापन परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? तो विस्थापन परिवर्तन की दर को वेग कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी यहां सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से बल आघूर्ण की विमा क्या होती है? तो बल आघूर्ण की विमा होती है M L minus two T minus two. Option number D यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? तो विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ओम मीटर होता है। अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न क्या है, ये रहा स्क्रीन पर। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान 10.5 होता है। Option number A right answer हो जाएगा। निम्न में से कौन सा ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है? तो राइट आंसर हो जाएगा NH4Cl इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी ऊर्ध्वपातन का एक प्रमुख उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। निम्न में से दो अशून्य सदिशों का सदिश, निम्न में से कौन, निम्न में से दो अशून्य सदिशों का अदिश गुणनफल कब शून्य होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा जब वो सदिश जो है लंबवत हो। ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। डेसिमल संख्या 21 को बाइनरी संख्या में कैसे लिखेंगे? तो डेसिमल संख्या 21 को बाइनरी में 10101 यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है? तो हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की बामर श्रेणी, ऑप्शन नंबर बी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, बामर श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। अगला प्रश्न है, पूर्ण कृष्ण पिंड का अवशोषण क्षमता कितनी होती है? तो पूर्ण कृष्ण अवशोषण क्षमता जो है उसकी एक ऑप्शन नंबर ए यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। पूर्ण कृष्ण की अवशोषण क्षमता जो है ए, ऑप्शन नंबर वन इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अब हम एक बार रिवीजन कर लेते हैं सारे क्वेश्चंस का, जिसको आपको ये क्वेश्चंस याद हो जाएं। देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन था ग्लूकेगन हार्मोन से क्या निकलता है? तो ग्लूकेगन हार्मोन कहां से निकलता है? तो ग्लूकेगन हार्मोन जो है अल्फा कोशिकाओं से निकलता है। किसी वस्तु के, किसी वस्तु पर घर्षण के द्वारा किया गया कार्य कैसा होता है? तो घर्षण के द्वारा किया गया कार्य ऋणात्मक होता है। निम्न में से समतल प्रतिबिंब समतल दर्पण द्वारा कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो आभासी प्रतिबिंब बनता है समतल दर्पण के द्वारा।
कॉपर सल्फेट का विलयन का रंग कैसा होता है? तो कॉपर सल्फेट के विलयन का रंग नीला होता है। कौन सा वसा पाचन एंजाइम है? तो लाइपेज वसा पाचन एंजाइम है। पेपर वेट में वायु के बुलबुले का चमकीला दिखाई देना कौन सी घटना होती है? तो पूर्णांतिक परावर्तन के कारण होता है। कैल्कोसाइट किसका अयस्क है? तो कॉपर का अयस्क है कैल्कोसाइट। सीरीज में जुड़े प्रतिरोधों में क्या समान रहता है? तो सीरीज में जुड़े प्रतिरोधों में धारा समान रहती है। मनुष्य में कितने जोड़ी लार ग्रंथि होती है? तो तीन जोड़ी लार ग्रंथि होती है। अदिश राशि कौन सी होती है? तो विभव और धारा अदिश राशि थी। निम्न में से प्रसव के समय कौन सा एंजाइम निकलता है? रिलैक्सिन निकलता है। क्लोरीन की संयोजकता कितनी होती है? प्लस सेवन होती है। एच टू ओ टू में ऑक्सीकरण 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 संख्या क्या होगी? तो माइनस वन होगी। सल्फर डाइऑक्साइड गैस किसको विरंजित करने के लिए प्रयोग करते हैं? तो ऊन को विरंजित करने के लिए प्रयोग करते हैं। गतिमान पिंड के दूसरे गतिमान पिंड के दूरी समय ग्राफ के ढाल से क्या पता चलता है? तो चाल का पता चलता है। इलेक्ट्रॉन वोल्ट कितने जूल के बराबर होता है? तो 1.6 point six into ten to the power minus nineteen के बराबर होता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक क्या होता है? तो टेस्ला होता है। शरीर में पाई जाने वाली मेरु तंत्रिकाएं कितनी जोड़ी होती हैं? इकतीस जोड़ी होती हैं। नेत्र की दूरबिंदु कितना होता है? तो दूरबिंदु अनंत होता है। मस्टर्ड गैस किसके प्रयोग से बनाई जाती है? तो एथिलीन के प्रयोग से बनाई जाती है। दो अशून्य सदिशों का अदिश गुणन शून्य कब होगा? तो जब वे लंबवत होंगी। डेसिमल संख्या 21 को बाइनरी में कैसे लिखेंगे? तो 10101 डेसिमल संख्या 21 को बाइनरी में लिखने का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में कौन सी, हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम की कौन सी श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है? तो बामर श्रेणी दृश्य क्षेत्र में पाई जाती है। पूर्ण कृष्ण पिंड का अवशोषण क्षमता कितनी होती है? तो एक होती है। लेंस का नियम किसके संरक्षण पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण के नियम पर आधारित है। विस्थापन परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं? तो वेग कहते हैं। बल आघूर्ण की विमा क्या होती है? तो M L minus two T minus two square पर, है ना। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक क्या है? ओम मीटर है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच कितना होता है? टेन पॉइंट फाइव होता है। निम्नलिखित में से ऊर्ध्व ऊर्ध्वपातन का उदाहरण क्या है? तो एन एच फोर सी एल ऊर्ध्वपातन का उदाहरण है। तो ये आपका क्वेश्चन सेट था Science का। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपको हमारे सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। चैनल पर रोज़ सुबह 11 बजे और शाम को 5 बजे Science की लाइव क्लास होती है, तो आप पर डे Science की लाइव क्लास में भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। कमेंट करके बताइए कैसे लगा वीडियो और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों तक ये वीडियो, जिससे वो भी ये क्वेश्चंस पढ़ सकें। इससे पहले वाले वीडियोस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उस पर क्लिक कर सकते हैं, या हमें कमेंट करें, हम आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे। सारे वीडियोस फ्री हैं, यूट्यूब पर अपलोड हैं, आप डायरेक्ट वीडियो की प्लेलिस्ट में भी जाकर चैनल पर देख सकते हैं। तो बताइएगा ज़रूर कैसा लगा वीडियो कमेंट करके हमें, और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके लाइव क्लास ज़रूर आइएगा। लाइव क्लास में आप बहुत कुछ सीखेंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।